हुआ लेवरिवंगे अपते हैं में अवी कालिए बहुत लोगों को पता नहीं होते हैं मैं Stadt एक क्ली Rs.न लुटत वैच वीडी सबस्क्राइब फीसिट उसकते हो जरा से हाइश करने कहा है चाहिए muscle building या fat loss कर रहे हो तो यह information आपके लिए बहुत important है तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना और like कर देना So what is calories? Calories is basically a unit of energy जिसे कि आपके body को task अफर्म करने के लिए energy की ज़रूत होती है तो energy कहां से आती है? तो energy आती है calories की जैसे जो आपके internal organs भी जो function करते हैं उनको भी calories चाहिए होती है It's basically just like fuel for your bike जैसे कि आप गाड़ी चाहिए तो गाड़ी के लिए गाड़ी चलाने के लिए पेट्रोल की ज़रूत परती है आपको results नहीं मिलेंगे तो make sure आप डाइट की knowledge अच्छी रखे और calories क्या है यह सब इनके बारे में basic knowledge आपको होनी चाहिए तभी आप अपना result जो है आप अच्छीव कर सकोगे बाड़ी बिलिंग जो फीजिक आपका गोल है वह अच्छीव कर सकोगे वरना बिना डाइट और बिना supplementation या बिना किसी डाइटिंग knowledge के आप यह अपना result गेन नहीं कर सकोगे आपको पता चल गया होगा अगर और information जानना चाहते हो तो नीचे description में लिंक है पूरे calories के ओपर एक article है article में जाओ और article पड़ो और थोड़ी information मिल जाएगी आपको okay so next बढ़ते हैं अपनी maintenance calories के ओपर maintenance calories है क्या तो maintenance calories ऐसा है कि जो food आप consume करते हो अगर आपने maintenance calorie में आप और food consume किया ना तो आपका वजन बढ़ेगा न घटेगा आपका वजन जितना ही उतना ही रहेगा और वो maintain करने के लिए उससे कहते maintenance calories तो maintenance calories कैसे क्या पता करें क्या पता कैसे पता करें तो नीचे description में link है calorie calculator के नाम से तो जो link में कुछ information आएगी information फिल करो और आपको एक rough calories का idea वो मिल जाएगा तो उसे आप follow कर सकते हो accurate नहीं होगा बट एक enough हो जाएगा कि आपको आइडिया मिल जाएगा कि okay तो इतनी calories में मुझे maintain करना है अपको help करेंगे कि ना ही आपका वजन कम होगा और ना ही आपका वजन पड़ेगा तो जिसकी मदद से आपना आपका वजन ना कम होगा ना जादा होगा आप slightly calorie maintenance calories में खाओ और यह आपको maintain करने में बहुत easy होगा तो you can slightly यह उन लोग follow कर सकते हैं जो ना की बहुत fat हो ना की बहुत जादा skinny हो तो जो media मेरे जैसे हैं उनको maintenance calories की ज़रत पड़ती है so slightly maintenance calories में जाओ अगर आपसे नहीं हो रहा है अगर आप बहुत जादा मोटे हो या बहुत जादा स्कीनी हो तो आपको calorie deficit में या calorie surplus में खाना पड़ेगा तो बात करते है calorie surplus की बैसिकली जब आपकी maintenance calories अगर दो सो दो हजार है तो जो हजार से 200 calories up करने के वाज़ते उसको कहते है calorie surplus यानि आपकी maintenance calories से उपर खाते हैं उसको बोलते है calorie surplus तो calorie surplus बिसिकली ये diet थोड़े skinny लोग फालो करते हैं क्योंकि उनका weight gain हो जाए या कुछ लोगों को bulking के वक्त ये काम आ सकता है तो इसलिए calorie surplus में खाना चाहिए जब आप जबी आप बल कर रहे हो तो calorie surplus में खाने आपका weight थोड़ा increase होगा और muscle mass बढ़ेगा इसी वाज़े से आप थोड़े और थोड़े healthy and muscular दिखने लगों तो आप इस calorie surplus को follow करते है calorie deficit क्या होता है जब आपकी maintenance calories होती है कि आप calorie surplus में maintenance calories से अप calories करते हो और यह calorie deficit में आप डाउन करते हो मतलब आप जब calorie surplus में होते हो तो आपकी maintenance calories से 200 calories extra खाते हो अब जब आप deficit state में होते हैं तो 200 calories कम खाते हो तो जिसकी वज़ा से आपका जो excess fat है या जो लोग मोटे है उसका fat थोड़ा थोड़ा कम होगा यह डाइट बेसिकली बहुत मोटे लोग फालो करते हैं और जो bodybuilder कट या cutting की face में होता है तो वो calorie deficit में एकाता है अगर आपको और कुछ भी डाउट है कि भाई यह ऐसा को समझ में नहीं आया तो फील फिरी टो मेसेच में इंस्ट्राग्राम लिंक डिस्क्रिप्शन में है जो फॉलो करो और मुझसे कोई भी सवाल fitness related पूश सकते हो मैं उसक चाहते हो कि छोटी सी information वीडियो थी अगर आप चाहते हो कि मैं हर एक calorie surplus maintenance और deficit के बारे में एक detailed वीडियो बनाओ तो प्लीज नीचे comment में बता दो जिससे कि मुझे भी पता चलेगा कि आप लोग भी interested हो मेरी वीडियो में और आपको भी मेरा content थोड़ा पसंद आ रहा है तो आप मैं उसके उपर detailed video जरूर बनाओगा यह video स्रिफ आपको मालूम करना था कि आपको किस state में जाके आपकी diet follow करने चाहिए diet plan बनाना चाहिए आपकी space में हो आपको क्या करना चाहिए पहले bulking करना चाहिए या cutting करनी चाहिए या maintenance calories में खा सकते हो तो इस एक छोटी सी video थी करने के लिए अगर आप चाहते हो कि और detailed video आए और ऐसे topics यह videos आए तो नीचे comment करो चैनल को subscribe करो आप videos तो देखते हो videos के views तो जाते हैं पर आप subscribe नहीं करते हो तो जाओ subscribe करो तो इतना है था अचके video के लिए hope you like the video मिलते हैं अपनी लेक्स वाली वीडियो में तप्ते की ल कर दो आप आप